गर्मी की भयंकर तपिश के बाद बारिश का आना तो पक्का है, आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों। पर बारिश जब आएगी ना तो उस बारिश को हम भी इंजॉय कर सकें, हमारे सारे पौधे भी इंजॉय कर सकें, इसके लिए अपनी पूरी तैयारी करनी है। अगर तैयारियों में कुछ कमी रह गई तो ना हम बारिश को एंजॉय कर पाएंगे और ना हमारे पौधे। तो देखते हैं कि हमें करना क्या क्या है। नमस्कार, WastyBesty पर आप सभी का ढेर सारा स्वागत। आज कुछ बारिश की तैयारियों के साथ। देखिए, पेड़ पौधों के लिए जो तैयारियां करनी होती हैं तो उनमें से लगभग लगभग 90% मैंने आपको तैयारियां पहले ही बता दी हैं। आशा करती हूँ कि पिछले साल का या पिछले के पिछले साल का Monsoon के पहले वाला वीडियो आपने देखा होगा। आपको अगर डिटेल्ड वीडियो देखना है तो यहाँ पर ऊपर लिंक दे रही हूँ, तो यहाँ से आप पूरा वीडियो देख सकते हैं। फ़िलहाल मैं यहाँ पर जल्दी जल्दी आपको रिमाइंड कराने की कोशिश करूँगी। अपने सभी गमलों के ड्रेनेज होल पक्का से चेक कर लीजिए। बारिश होगी, पानी लगातार ठहरेगा तो आपके पौधे खतरे में पड़ जाएंगे। बहुत सारे पौधे आपके पास ऐसे होंगे जो कम पानी चाहते होंगे, तो वो किसी ऐसी जगह पर शिफ्ट करिए जहाँ पर बारिश का पानी लगातार ना जाए। जैसे आपके कैक्टस हो गए, सकलेंट्स हो गए, या और भी बहुत सारे पौधे ऐसे होंगे जो कम पानी चाहते होंगे, तो उनके लिए अभी से व्यवस्था कर लीजिए, वरना बाद में कहीं देर ना हो जाए, पौधे लगातार बारिश में पड़े रहें तो पौधे दम न तोड़ दें। इसके साथ ही साथ देखिए, इस बार मैंने अभी आज क्या तैयारी करी, बहुत सारा मटेरियल हमारे पास किचन का ऐसा पड़ा होता है जो हम लोग सुखा के रखते हैं खाद बनाने के लिए, जैसे कि केले के छिलके। अब ये सारा सामान अगर बारिश आने तक पड़ा रहा तो इसको क्या होगा, पीसना मुश्किल हो जाएगा। कुछ नींबू के छिलके कुछ पुराने हो गए और थोड़ी सी नमी में पड़े रहे थे इसलिए काले पड़ गए, पर ये ख़राब नहीं हुए। काले भी हो गए तो भी इस्तेमाल हमारे होंगे। कुछ ये प्याज के छिलके, ये सारा मटेरियल आज मैंने सुबह से धूप आते ही बालकनी में डाल दिया था, अच्छे से सारा कुछ सूख गया है। अब इस सब का पाउडर बना के मैं अपना डिब्बों में भर के रख लूँगी, जिससे कि बारिश के वक्त पर मुझे परेशान न होना पड़े। जब ज़रूरत हुई तब पौधों को खिला दिया, क्योंकि इन सब सामान को अगर यूं ही छोड़ दिया जाएगा तो बारिश के टाइम पे इन सारे सामान में नमी आ जाती है और फिर इनको पीसना हमारे लिए थोड़ा सा मुश्किल भरा काम हो जाता है। फिर हम इंतज़ार करते हैं कि कब धूप निकलेगी, कब हम धूप में डालेंगे, कब हम पीसेंगे। तो बहुत बेहतर होता है कि जब आप बारिश के आने के पहले ही अपने सारे काम ख़त्म कर देते हैं, टेंशन मुक्त हो जाते हैं। और उसके बाद क्या होता है कि तसल्ली के साथ बैठ के हम लोग करेंगे बारिश का इंतज़ार। जब आराम से भी काम निपट जाएंगे तो बाद में कोई हमारे लिए मारामारी नहीं रहेगी, सिर्फ अपने पौधों का ही ख्याल करना बाकी रहेगा।
तो आपके पास भी अगर इस तरह का कुछ सामान पड़ा है तो उनको धूप दिखाइए और पीस के फटाफट से रख लीजिए, क्योंकि कोई भरोसा नहीं कि बारिश आज हो जाए या कल हो जाए या परसों हो जाए। इसके साथ ही साथ आपकी कुछ खाद भी बन रही होगी, कुछ बन चुकी होगी तो जो बनी हुई खाद है उसको पैक करके रख लीजिए। जो अधकचरी खाद है उसको भी पानी में मत छोड़िए, क्योंकि अगर आपकी अधकचरी खाद में बहुत सारा पानी भर गया तो उसके बाद क्या होगा, उस खाद से बारिश के समय पर बहुत बदबू आएगी, क्योंकि बारिश के समय पर जब नमी लगातार रहती है ना तो बदबू बहुत आती है। साथ ही साथ ज़्यादा नमी की वजह से जब कीड़े पड़ जाएंगे तो भी आपको बहुत बड़ी परेशानी हो जाएगी। तो फटाफट से ये सारे काम निपटा डालिए और इन सारे कामों के साथ साथ एक और बहुत ज़रूरी काम निपटाना है, पर वो काम मैं बताऊंगी कल, इसलिए कल आपको पक्का से आना है क्योंकि वो काम इन सारे कामों से भी ज़्यादा ज़रूरी है। तो मिलते हैं कल एक और बहुत बड़ी तैयारी के साथ। तब तक के लिए आपसे गुजारिश है कि वीडियो को लाइक करिए, सभी अपनों को शेयर भी कर दीजिए। भैया ये Monsoon की बारिश सिर्फ आपके लिए नहीं है, आपके अपनों के लिए भी परेशानी का सबब बन सकती है। चैनल का हिस्सा अभी तक नहीं बने तो बेल आइकन दबाइए, हमारे परिवार से जुड़िए और कल की एक ख़ास तैयारी का इंतज़ार ज़रूर करिए। तो मिलते हैं कल, तब तक के लिए धन्यवाद।